Hello friends, tasty and delicious food by Jyoti में आपका बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, अभी तक आपने अगर हम मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर और लाइक करें, जिस और ऑल के नोटिफिकेशन पर क्लिक करें, जिससे आने वाली सभी नई वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको समय समय पर मिले। फ्रेंड्स, आज हम मटर का मसाला आपको बनाना सिखा रहे हैं, जिसे आप कचौड़ी में, पराठे में यूज़ कर सकते हैं और विभिन्न प्रकार के कटलेट्स भी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मटर हमने धोकर साफ़ करके और मिक्सी में डाल लिए हैं। एक हमने हरी मिर्च को काट कर डाल लिया है और एक इंच अदरक के टुकड़े को बीच से काट कर छील कर इसमें हमने डाल लिया है। अब फ्रेंड्स, हमें इसका एक दरदरा पेस्ट बनाना है, बिल्कुल फाइन पेस्ट नहीं बनाना है। ये देखिए, मैं चम्मच से आपको दिखा देती हूँ। इस तरीके से, ये देखिए, इस तरीके से इसका हल्का हल्का दरदरा सा दाना दिखना चाहिए। इस तरीके का हमको इसका चाहिए, बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम एक पैन रखेंगे गैस पर और उसमें बटर, घी या तेल कुछ भी आप ले सकते हैं, लेकिन मैं घी डालना ही प्रेफर करती हूँ क्योंकि ये इसके अंदर होता है तो थोड़ा सा घी ही डालना ज़्यादा बेटर है। इसमें अब हम डालेंगे जीरा। डालने के बाद हम इसमें हींग डालेंगे क्योंकि मटर में गैस्ट्रिक प्रॉपर्टी होती है तो हींग से उसकी थोड़ा गैस कम हो जाती है, सही रहता है हमारे पेट के लिए। अब हम इसमें एक फोर्थ, वन फोर्थ चम्मच हल्दी, आधा चम्मच लाल मिर्च इसमें मसाले में डालकर इसको भी भून लेंगे। जब ये सारा मसाला भुन जाएगा तो पिसा हुआ मटर का मसाला हम इसमें डाल देंगे। जो हमने इसका दरदरा पेस्ट किया है उसे हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। इसको एक दो मिनट भून लेंगे ताकि इसका पानी मॉइस्चर थोड़ा सूख जाए। अब हम इस मसाले में आधा चम्मच भुना हुआ जीरा डालेंगे। जीरा पाउडर मैंने कर लिया है, इसको भून कर पीस लिया है। और आधा ही चम्मच सौंफ का पाउडर हम इसमें डालेंगे। ये भी मैंने तवे पर सेक कर और इसे बारीक पीस लिया था। ये दोनों ही इसमें डालेंगे। और ये मैंने वन फोर्थ चम्मच Garam Masala डाला है। गरम मसाले की रेसिपी मेरे चैनल पर है और मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूँगी। और एक चम्मच भर कर मैंने इसमें अमचूर पाउडर डाला है। अमचूर पाउडर डालने से इसमें खट्टा तीखा थोड़ा टेस्ट आ जाता है और अच्छा ये मसाला तैयार होता है। एक चम्मच हम इसमें पिसी हुई चीनी डालेंगे। चीनी से इसका बैलेंस हो जाएगा मसाले का टेस्ट। और स्वादानुसार इसमें नमक डालेंगे। काला नमक मैंने लिया है, इसे आप अपने स्वाद के अनुसार डाल लें और इन सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। ये देखिए फ्रेंड, ये मसाला तैयार हो गया है।
अब इसमें हम इसको एक दो सेकंड के लिए अच्छी तरीके से भून लेंगे, जिससे जो मसालों का थोड़ा कच्चापन होगा वो दूर हो जाएगा। और इसमें अब हम एक बंच हाथ में मुट्ठी भर जाए इतना धनिया डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये मसाला हमारा तैयार है। इससे पराठे और कचौरी वगैरह आपको जो बनाने हैं बना सकते हैं। तो ओके फ्रेंड्स, बाय बाय। आपको वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करें। Thank you, bye bye.